सब्सक्राइब कीजिए द परफेक्ट क्लासेस चैनल को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
हेलो स्टूडेंट्स, आप सभी का आपके चैनल द परफेक्ट क्लासेस में स्वागत है। Directorate of education GNCT of Delhi की WORKSHEET नंबर थर्टीन डिस्कस कर रहे हैं बच्चों। CLASS 7 की WORKSHEET है, सब्जेक्ट SCIENCE है, 31 अगस्त 2021 की WORKSHEET है। टॉपिक है न्यूट्रिशन इन एनिमल, प्राणियों में पोषण, feeding and digestion in amoeba, amoeba में संभरण और पाचन पढ़ेंगे। वो फीडिंग किस तरह से खाते हैं और उनका पाचन किस तरह से होता है, इसके बारे में पढ़ेंगे। तो चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो बच्चों प्लीज़ जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। उसके बाद स्टार्ट करते हैं अपनी WORKSHEET। Certain organisms don't have a mouth and digestive system yet digest food. कुछ जो जीव होते हैं, ऑर्गेनिजम्स होते हैं, उनका ना तो मुंह होता है, ठीक है, और ना ही उनका पाचन तंत्र होता है, फिर भी वो भोजन को पचाते हैं। This organism is amoeba which is found in pond. इस जीव का नाम क्या है? अमीबा है, जो कि तालाब में पाया जाता है। अब इसके फीचर्स पढ़ लेते हैं। Salient features about amoeba. Amoeba की जो मुख्य विशेषता है, फर्स्ट है it is a single cell organism. ये एक कोशिकीय, इसकी कोशिका में बस एक कोशिकीय झिल्ली होती है। It can not be seen with the naked eye. हम अपनी आंखों से इसे नहीं देख सकते, जो मतलब अपनी बिना विदाउट कुछ आंखों पर लगाए, मतलब जैसी हमारी आंखें हैं हम उससे हम इसे नहीं देख पाते हैं। It has a cell membrane and vacuoles in its cytoplasm. इसमें क्या होता है बच्चों, इसके अंदर कोशिका द्रव्य में बुलबुले के समान अनेक क्या होती हैं, धमनियां होती हैं। It has a dense and round nucleus. इसमें एक गोल सघन केंद्रक होता है। It has no fixed shape. इसकी कोई भी अपनी आकृति व फिक्स आकृति नहीं होती, मतलब ये अपनी आकृति और आकार को बदलता रहता है। तो देखिए यहाँ पर हमें इसके पार्ट्स दिखाए हुए हैं, ये अमीबा की पिक्चर दिखाई हुई है। आगे बढ़ते हैं अब हम food and digestion in amoeba. अब हम देखते हैं कि जो अमीबा होता है किस तरह से वो पाचन करता है, किस तरह से वो खाता है, किन चीज़ों को। तो हम देखेंगे amoeba changes its shape and position constantly by pushing out finger like projection called pseudopia, pseudopodia और false feet and capture some microscopic organism as it food. Amoeba जो होता है निरंतर अपनी आकृति और स्थिति को बदलता रहता है। ये एक अथवा अधिक उंगली के समान प्रवर्ध निकालता रहता है, मतलब इसकी उंगलियां निकलती रहती हैं जो, जो उंगली की तरह लगती हैं, लेकिन उन्हें बोला क्या जाता है, उन्हें आर्टिफिशियल, आर्टिफिशियल फीट बोला जाता है। ठीक है बच्चों, फॉल्स फीट बोल दो, आर्टिफिशियल फीट बोल दो, या फिर उन्हें पादप बोलते हैं, है ना, स्यूडोपोडिया बोलते हैं। वो क्या करता है, उससे अपने भोजन को पकड़ता है। ठीक है, जो अपने भोजन को कैप्चर करता है। The food become trapped in a food vacuole. उसका जो भोजन होता है वो किसमें, अमीबा जो होता है कुछ सूक्ष्म जीवों का आहार करता है, ठीक है, माइक्रो ऑर्गेनिज्म लेता है एक भोजन के रूप में, जो सूक्ष्म जीव होते हैं उनको पकड़ कर खाता है। तो ये भोजन बच्चों उसका खाद्यधानी में फंस जाता है, फूड वैक्यूल बोलते हैं खाद्यधानी को। Digestive juices are secreted into the food vacuole and which act on the food to break it down into simpler substances. तो खाद्यधानी में ही पाचक रस स्रावित होते हैं, ये खाद्य पदार्थ पर क्रिया करके उन्हें सरल पदार्थों में बदल देते हैं। The absorbed substances are used for growth, maintenance and multiplication. The undigestive residue of the food is expelled outside by the vacuole. और पचा हुआ खाद्य पदार्थ धीरे-धीरे अवशोषित हो जाता है, जो उसके अंदर चला जाता है। अवशोषित पदार्थ अमीबा की वृद्धि, रखरखाव एवं गुणन के लिए उपयोग किए जाते हैं। बिना पचा अपशिष्ट खाद्य पदार्थ खाद्यदानी के द्वारा बाहर निकाल दिया जाता है। तो अब यह पढ़ते हैं note. A similarly, a similarity between the nutrition in amoeba and human being in that in both the cases digestive juices break down the complex food particle into simpler substance. Amoeba और मानव में, अमीबा और मनुष्य में पोषण के बीच समानता यह है कि दोनों में पाचन रस जटिल खाद्य पदार्थों को सरल पदार्थ में परिवर्तित कर देते हैं। डिफरेंसेस क्या है बच्चों? Difference is that amoeba has no mouth and no digestive system, whereas a human being has a mouth and a digestive system made up of many organs. अंतर इसमें यह है कि अमीबा का मुंह नहीं है, पाचन तंत्र नहीं है, जबकि मानव का मुंह होता है और पाचन तंत्र कई अंगों से मिलकर बना होता है। अब यहाँ पर क्वेश्चंस हैं, हम देखते हैं। First, in amoeba the food becomes trapped and digestive. जो अमीबा का भोजन होता है वो किस में फंस जाता है, हमें वो लिखना है। And digestive juices are secreted into, और पाचक रस किस में स्रावित होते हैं, तो दोनों में सेम आंसर आएगा बच्चों, फूड वैक्यूल। ये लिखा हुआ है ना, ये आप यहाँ से देख के लिख सकते हैं आंसर वन। ठीक है, मैं यहाँ भी लिख देती हूँ, चलो फिलअप फूड वैक्यूल। ठीक है, ये आपको दोनों ब्लैंक में फिल करना है, ये यू है। ठीक है, दोबारा से लिख देते हैं। ठीक है, ये लिखना है आपको।
ये दोनों में, इस वाले ब्लैंक में भी यही आएगा, इसमें भी, ठीक है। इसका मीनिंग होता है खाद्यदानी हिंदी में। क्वेश्चन नंबर टू देखते हैं, write one similarity and one difference between the nutrition in amoeba and human beings. तो इसमें आपको यहाँ से लिखना है आंसर नंबर टू वर्कशीट से, यहाँ से लेकर आपको आंसर टू लिखना है बच्चों यहाँ तक। इसमें डिफरेंसेस सिमिलरिटी दोनों बताई हुई हैं, तो आप लिख देंगे a similarity between the nutrition in amoeba and human being is that in both the cases digestive juices break down the complex food particular into simpler substance. इन दोनों के बीच, मतलब अमीबा और मानव पोषण में पोषण के बीच समानता ये है कि दोनों में पाचन रस जटिल खाद्य पदार्थों को सरल पदार्थ में, जो जटिल होते हैं उन्हें सरल पदार्थ में बदल देता है। और डिफरेंसेस क्या है? Differences is that amoeba has no mouth and no digestive system, whereas a human being has a mouth and a digestive system made up of many organs. अंतर ये है दोनों में कि अमीबा का मुंह नहीं है, ना ही उसका पाचन तंत्र है, जबकि मनुष्य का मुंह होता है और पाचन तंत्र भी कई अंगों से मिलकर बना होता है। क्वेश्चन नंबर थ्री देखते हैं, डिफाइन स्यूडोपोडिया और फॉल्स फीट। फॉल्स फीट किसे कहते हैं? तो देखिए इसका आंसर आप यहाँ से लिखेंगे, वर्कशीट में से ही यहाँ से लिखना शुरू करेंगे थ्री, ठीक है, ये हटा देते हैं यहाँ से सब। देखिए यहाँ से लिख लीजिए आप अमीबा थर्ड, यहाँ से लेके फॉल्स फीट तक, यहाँ तक लिख लीजिए। Amoeba changes its amoeba changes its shape and position constantly by pushing out finger like projection called pseudopodia और false feet. यहाँ तक आएगा फॉल्स फीट तक आंसर नंबर थ्री। अमीबा निरंतर अपनी आकृति एवं स्थिति बदलता रहता है। ये एक अथवा अधिक उंगलियों के समान प्रवर्ध निकालता रहता है, जिसे पादप कहते हैं, मतलब जिसे फॉल्स फीट कहते हैं। तो ये हो गया आंसर नंबर थ्री। तो बच्चों वर्कशीट हो गई कंप्लीट। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.